नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक्साम पाथ फाइंडर मी जहां हम आपके लिए कवर्मेंट जॉब्स, कॉंपटेटिफ एक्साम्स, एड्मीशन और वकैंसी से रिलेटिट लेटेस इंफोर्मीशन और अलच लेकर आते हैं तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ, तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं आज की वीडियो में हम बात करेंगी Deputy Director Cultural Anthropology Division Post के बारे में जो Anthropological Survey of India में होंगी और ये विकेंसी डेपुटेशन के मात हमसे भरी जाएंगी इसके लिए जो ज़रूरी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो Analogus Post Holding होनी चाहिए Regular Basis में Parent Catering Department में और पांच साल के Great Render होना चाहिए Appointment के बाद Regular Basis में लेवल 11 में रूपी 67,700 चाहिए 2,8,700 पी मैत्रिक्स में और Master's Degree होनी चाहिए Anthropology डग्नाइस उनिवर्स्टी से और 50% से ज़्यादा Papers होनी चाहिए Cultural Anthropology में Final Year Examination में 10 साल का Experience होना चाहिए Research में Cultural Anthropology फील में और पब्लिश किया होना चाहिए Anthropology में जो desirable होगा दोस्तों doctoral degree होगी Anthropology में application mode जो है वो offline है तो आपको इस given address पर अपने application भेजने होगी जो है Director Anthropological Survey of India Government of India Ministry of Culture 27 जवाहरलाल नहरू रोड इंडियन मीजियम कैमपस कॉलकता 700016 अपने relevant documents के साथ अधिक जानकारी जैसे कि eligibility criteria, fee, pattern and actions, days of posting और अन्ने के लिए आप नीचे देएगा attachment को भी गोधिर कर सकते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों यह पर सारी attachment गिवन है आप और official notification भी गिवन है जहां पर आपको इस limit number of vacancies application की starting date last date इस तरह की सारी information मिल जाए इस तरह की information के लिए आप हमारे platform alert.exampathfinder.com पर विजिट कर सकते हैं और वहांसे इसको official notification download कर सकते हैं जब आप उसे download करेंगे तो वह कुछ इस तरह से उपन होगा यहां पर इनके official website भी इवन है www.nc.gov.in साथ ही application mode just है मैंने बताया वह offline है starting rate है application की 26 February 2022 और last date है 26 April 2022 वकैंसी दो ही है तो आप जल से जल apply करें आपको सारी information मिल जाएगी और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे forum community.exampathfinder.com पर भी विजिट कर सकते हैं इसका जू लिंक है मैं description box में आप लोग के लिए डाल दूँगी और अगर आपकी कोई query हो या फिर आप कुछ पूछना चाहते हूं तो यहां पर एक reply box given है जहां पर आप reply करके अपनी query पूछ सकते हैं और हमारी community के साथ direct interact कर सकते हैं यह से community है दोस्तों आप लोग लिए बुनाई गई है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मैं आशा करते हूं कि आपको अधिक information मिल पाई होगी वीडियो अच्छा लगे तो से like and share करें वीडियो में अन तक बने या निकले धन्यवाद दोस्तों मुलते हैं अगली वीडियो में